हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Veer build housing में एक और नए वीडियो लेक्चर के साथ। आज हम बात करने वाले हैं कॉन्ट्रैक्टर जो आप बनते हैं या फिर आप वर्क करवाते हैं अपने मकान में, तो आप लोग बहुत सारी चीज़ों को इससे पहले आने वाले पार्ट में देख चुके हैं। इससे पहले हमने और भी बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, वो अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो भी देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे कि मान लीजिए आप ठेकेदारी पर काम दे रहे हैं तो उसमें जो कॉन्ट्रैक्टर है वो किचन का काम क्यों नहीं करते हैं। यानी कि आप लोग ने वर्क तो पूरा दिए हैं और जो अगर उसका मेज़रमेंट करते हैं तो मैक्सिमम जगह पर, या फिर आपकी लोकेशन पता नहीं मुझे क्या है, लेकिन मैक्सिमम जगह स्लैब को मेज़रमेंट करने के बाद उसका फिर पे करते हैं, जो भी कॉन्ट्रैक्टर का चार्ज होता है। मान लीजिए आप अपना वर्क दे रहे हैं तो आप या तो विथ मटेरियल देंगे या विदाउट मटेरियल देंगे। या मान लीजिए आपने विदाउट मटेरियल दिए हैं तो जो आपके प्राइस है वो लगभग 200 से 250 रुपये हो सकते हैं। लेकिन अगर आपने विथ मटेरियल दिए हैं जिसमें मटेरियल भी अगर कॉन्ट्रैक्टर का है तो 1200 से 1500 रुपये हो सकते हैं। 1200 से 1500 रुपये हो सकते हैं। इसमें आपको किचन से लेके पैरापिट वाल हर एक चीज़ का मिलेगा वर्क, और लॉक करके भी देगा कॉन्ट्रैक्टर या फिर बिल्डर है। लेकिन मान लीजिए आपने लेबर रेट पर दिए हैं तो उसमें किचन का काम नहीं करते वो, इस कारण क्योंकि मान लीजिए जो किचन का वर्क है वो मॉडुलर होता है, मॉडुलर किचन मैक्सिमम बनते हैं। तो इसमें होता क्या है, जो आपका कॉन्ट्रैक्टर है जो हमेशा वर्क करता है या जिसके रूटीन में वर्क चलते हैं उसके पास या कम वर्क चलते हैं, वो मैक्सिमम लेबर रेट पर लेते हैं। अब उसमें किचन के लिए मॉडुलर किचन बनाना होता है जिसका अलग होता है कॉन्ट्रैक्टर, लेबर उसके अलग होते हैं और वो मैक्सिमम कारपेंटर होते हैं या जो फर्नीचर का वर्क करते हैं वो। तो इसमें होता ये है कि आप जब भी वर्क करवा रहे हैं तो एक सिविल कॉन्ट्रैक्टर से करवाते हैं या आर्किटेक्ट से करवाते हैं। अगर उनके पास टीम नहीं है वो तो वो नहीं करते हैं। तो ये चीज़ आपको पहले ही क्लियर कर लेना चाहिए, क्योंकि 99% जो भी कॉन्ट्रैक्टर हैं वो आपका किचन का वर्क नहीं करेंगे इसमें, इसीलिए क्योंकि ये मॉडुलर किचन बनते हैं। हाँ, इसमें एक काम ज़रूर होता है कि आपका जो प्लेटफॉर्म है किचन का, वो प्लेटफॉर्म जो है वो बना देते हैं, जिसमें आप ग्रेनाइट लगवा सकते हैं, आप कोटा लगवा सकते हैं या फिर किसी भी टाइप का स्टोन लगवा सकते हैं आप, जो भी आपके हिसाब से या आपकी रिक्वायरमेंट हो या आपके हिसाब से सूटेबल हो। अब इसके बाद आप अगर मान लीजिए कॉन्ट्रैक्ट पर वर्क दे रहे हैं तो सबसे पहले ये चीज़ देख लें, जांच लें। मैंने एग्रीमेंट पर भी एक वीडियो बनाया था, वो नहीं देखें तो आप देख लें कि एग्रीमेंट में ये लिखा हुआ है या नहीं मॉड्यूलर किचन का, क्योंकि यहाँ पर आपका विवाद होता है या बाद में आपको दिक्कत होती है। तो वर्क इसी कारण नहीं करते क्योंकि वो एक अलग टाइप से हो जाता है, उसमें आपका कारपेंटर लगेंगे या फर्नीचर वाले कॉन्ट्रैक्टर लगते हैं और एक सिविल कॉन्ट्रैक्टर है वो आपका सिविल वर्क करता है। इसके कारण वो इंटीरियर पोर्शन में आ जाता है और ये आपका स्ट्रक्चर में या फिर आप कह सकते हैं टोटल सिविल वर्क में रहता है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें कि अगर मान लीजिए बात कर रहे हैं तो पहले क्लियर कर लें कि ये वर्क होगा या नहीं। फ्रेंड्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आया है। अगर वीडियो पसंद आता तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। पहले से आपने सब्सक्राइब किए हैं तो नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए। अगर आप हमारे साथ ज्वाइन होना चाहते हैं तो चैनल में Join Membership जो सब्सक्राइब के साइड में एक बटन दिखेगी उस पर आप जाकर हमें ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पर आप देख लीजिए आपके हिसाब से जो भी सूटेबल हो। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।